नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। मैं शुभम आ चुका हूँ मोस्ट डिमांडिंग वीडियो लेकर। आज मेरे पास में है एक तरफ Apache 160 BS6 model, दूसरी तरफ है Hero Xtreme 160R। काफ़ी लोगों की डिमांड थी कि इन दोनों बाइक का एक साथ वीडियो लेकर आए, तो मैं यहाँ पर लेकर आ चुका हूँ एक साथ दोनों का कंपेरिजन। आइए दोस्तों जानते हैं इन दोनों बाइक्स के फीचर, स्पेसिफिकेशन और दोनों बाइक को मैं चलाकर देखने वाला हूँ कि ये दोनों बाइक चलने में कैसी है। तो आइए दोस्तों ये पूरा वीडियो देखते हैं।
वीडियो की डिटेल में जाने से पहले इन दोनों बाइक के डायमेंशन और वेट की अगर मैं बात करूं तो Apache 160 2V में आपको लेंथ मिलती है 2085 mm की, वहीं Xtreme 160R में लेंथ मिलती है 2029 mm की। हाइट है अपाचे की 1105 mm की, एक्सट्रीम की मिलती है 1052 mm की। विद अपाचे की है 730 mm की, वहीं एक्सट्रीम में आपको मिलती है विद 793 mm की। व्हील बेस दिया गया है अपाचे में 1300 mm का, Xtreme 160R में व्हील बेस दिया गया है 1327 mm का। ग्राउंड क्लियरेंस आपको Apache 160 में मिलता है 180 mm का, वहीं Xtreme 160R में आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है 167 mm का। सीट हाइट की बात करें तो दोनों ही बाइक की सीट हाइट सेम रखी गई है 790 mm की। कर्व वेट Apache disc variant का आ जाता है 140 kg और वहीं Xtreme 160R dual disc का वेट आ जाता है 139.5 kg, तो लगभग 500 ग्राम वेट Xtreme 160R का कम है।
शुरुआत करते हैं इन दोनों बाइक के फ्रंट पोर्शन से। सबसे पहले अगर मैं बात करूं यहाँ पर अपाचे की हेडलाइट की, तो आपको अपाचे की हेडलाइट शायद यहाँ पर पुरानी डिज़ाइन लगे क्योंकि आप बहुत टाइम से देख रहे हैं। वहीं अगर आप हीरो की एक्सट्रीम का हेडलाइट देखेंगे तो शायद आपको यहाँ पर नया देखने में मिले, क्योंकि यहाँ पर क्या है कि आज की टेक्नोलॉजी के हिसाब से कंपनी ने एडवांस यहाँ पर लाइट दे दी है। पूरे में आप देखेंगे तो यहाँ पर एलईडी ही देखने को मिलेगी, कहीं भी बल्ब नहीं आता है, तो कंप्लीट यहाँ पर आपको एलईडी देखने को मिल जाएगी। शार्प डिज़ाइन यहाँ पर दी गई है। और वहीं अगर आप अपाचे पर नज़र डालते हैं तो अपाचे पे क्योंकि आप लगातार वही हेडलाइट देख रहे हैं तो शायद आपको थोड़ा सा बोरिंग नज़र आए, लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ इस पर आई सी डिज़ाइन की गई है, काफ़ी शार्प, यहाँ पर भी एलईडी देखने को मिल जाती है, जो कि ये एलईडी डीआरएल आ जाता है। लेकिन यहाँ पर जो मेन बल्ब आता है वो 35 वाट का हेलोजन बल्ब कंपनी यहाँ पर यूज़ करती है। तो दोनों की अगर मैं डिज़ाइन की बात करता हूँ तो दोनों की डिज़ाइन काफ़ी स्पोर्टी आ जाती है और आ, सामने से आप देखेंगे तो यहाँ पर एक रेसिंग डीएनए आपको देखने को मिल जाता है। इसके साथ में अगर आप फ्रंट देखते हैं तो फ्रंट पे यहाँ पर हीरो की बैजिंग दी गई है एच में, जो कि थ्री में आ जाती है। ऊपर हल्का कार्बन फिनिश्ड फाइबर दिया गया है और यहाँ पर क्या है कि कुछ भी विंडशील्ड वगैरह देखने को नहीं मिलती है। वहीं अगर आप अपाचे पर देखते हैं तो अपाचे पर यहाँ पर विंडशील्ड देखने को मिल जाती है। और यहाँ अगर आप दोनों के हेड मिलाते हैं तो यहाँ अपाचे का हेड जो है वो काफ़ी आपको बड़ा मिलता है और एक्सट्रीम का हेड यहाँ पर छोटा मिल जाता है, लेकिन यहाँ पर एक अलग डिज़ाइन देखने को मिल जाती है। अपाचे के टर्न सिग्नल लैंप आप देखते हैं तो थोड़े बड़े आ जाते हैं, नॉर्मल बल्ब के साथ में मिलते हैं और यहाँ पर हार्ड मटीरियल कंपनी ने यूज़ किया है। वहीं Xtreme 160R के आप, आप टर्न सिग्नल लैंप देखते हैं तो यहाँ पर ये आपको एलईडी में देखने को मिल जाते हैं, जो कि ये पूरे नए हैं और सेगमेंट में पहली बार ऐसा देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर कुछ अलग देखने को मिल जाता है और हीरो की एक्सट्रीम में कुछ एडवांस यहाँ पर टर्न सिग्नल लैम्प दिए गए हैं। दोनों बाइक की अगर आप फेंडर देखते हैं तो यहाँ पर क्या है कि एक्सट्रीम आर में आपको प्लेन शेड में फेंडर देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर तीन पोर्शन में आपको देखने को मिलेगा। हल्का यहाँ फेंडर थोड़ा सा डिज़ाइनर दे दिया गया है और साइड में आपको यहाँ पर ब्लैक बॉडी देखने को मिल जाती है। वहीं अगर आप अपाचे के फेंडर पर नज़र डालेंगे तो आपको ये बड़ा सा फेंडर देखने को मिल जाता है, ये भी हल्का सा डिज़ाइनर दिया गया है, लेकिन यहाँ पर फेंडर के ऊपर कंपनी ने ग्राफिक्स दे दिए हैं, मतलब यहाँ पर कंपनी ने थोड़ा सा एक्स्ट्रा वर्क कर दिया है। फ्रंट टायर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर अपाचे में आपको मिल जाते हैं 90 बाई 90 सेक्शन के 17 इंचेस के टायर, जो कि यहाँ पर टीवीएस के आ जाते हैं। और वहीं अगर आप एक्सट्रीम आर के टायर देखते हैं तो यहाँ पर मिल जाता है आपको 100 बाई 80 सेक्शन के 17 इंचेस के टायर आ जाते हैं, जो कि यहाँ पर कंपनी ने एमआरएफ के दिए हैं। तो अगर आप दोनों के टायर देखते हैं तो यहाँ पर आपको एक्सट्रीम आर में थोड़े से चौड़े टायर देखने को मिल जाते हैं। ये single-channel ABS के साथ में आ जाती हैं, यानी ब्रेकिंग की बात करें तो दोनों की ब्रेकिंग आपको यहाँ पर सिमिलर देखने को मिल जाती हैं। तो अगर आप फ्रंट से दोनों बाइक को देखेंगे तो हो सकता है किसी को यहाँ पर अपाचे पसंद आए, क्योंकि उसकी डिज़ाइन थोड़ा सा यहाँ आपको थोड़े से कम कट्स देखने को मिलते हैं। कुछ लोगों को ज़्यादा कट्स पसंद आते हैं, कुछ ज़्यादा एग्रेसिव लुक पसंद आता है, तो शायद उनको वहाँ पर एक्सट्रीम आर पसंद आ सकती है। यहाँ डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन कि लोगों को कैसी डिज़ाइन पसंद आएगी। तो किसी को यहाँ पर एक्सट्रीम आर पसंद आ सकती है और किसी को यहाँ पर अपाचे का फ्रंट पोर्शन पसंद आ सकता है। अब मैं बात करता हूँ इन दोनों बाइक के साइड पोर्शन की। तो साइड पोर्शन सबसे पहले मैं बात करता हूँ यहाँ पर फ्यूल टैंक की। तो फ्यूल टैंक यहाँ पर आप देखेंगे तो ये आपको 12 लीटर का मिल जाता है और वहीं आपको एक्सट्रीम आर में भी 12 लीटर का फ्यूल टैंक देखने को मिलता है। तो आपको दोनों ही बाइक्स में काफ़ी मस्कुलर टैंक देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर आप देख रहे हैं तो अपाचे का फ्यूल टैंक यहाँ पर ये जो कॉवेल दे दिया गया है, जिसकी वजह से क्या है कि ये फ्यूल टैंक आपको काफ़ी ज़्यादा बड़ा दिखाई देता है। और इसके कॉवेल के ऊपर यहाँ पर कंपनी ने स्टिकर भी दिए हैं। टैंक कॉवेल पे देखेंगे तो थ्री में जो हॉर्स है, जो टीवीएस का लोगो आ जाता है, वो देखने को मिल जाता है। फ्यूल टैंक के ऊपर यहाँ पर देख रहे हैं तो यहाँ पर भी ग्राफिक्स दे दिए हैं कंपनी ने। और इसके साथ में आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको ठीक ठाक चौड़ा यहाँ पर फ्यूल टैंक देखने को मिल जाता है। एक्सट्रीम 160R पर नजर डालते हैं तो इसका भी फ्यूल टैंक काफ़ी आपको यहाँ पर मस्कुलर मिल जाता है। फ्यूल टैंक की कैपेसिटी की बात करूँ तो यहाँ पर 12 लीटर का फ्यूल टैंक दिया गया है। यहाँ पर आप ग्राफिक्स देख रहे हैं तो आपको ये डुअल पैटर्न में देखने को मिल जाता है, यानी यहाँ पर कंपनी ने डुअल टोन कलर यूज़ किए हैं। बड़े सी एक्सट्रीम की बैजिंग दे दी गई है और यहाँ पर हीरो की भी बैजिंग आ जाती है। को ऊपर की तरफ में भी एक्सट्रीम 160R की बैजिंग देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर कंपनी ने स्टिकर तो नहीं यूज़ किए, लेकिन जो पेंट यूज़ किया है जिसकी वजह से क्या है काफ़ी प्रीमियम नज़र आता है। इसके साथ में जो यहाँ पर फ्यूल टैंक है वो काफ़ी ज़्यादा ऊपर कर दिया गया है और काफ़ी ज़्यादा इसको बल्कि बनाया गया है। अपाचे में एक चीज़ आपको देखने को मिलेगी, काफ़ी लोगों को ये चीज़ नहीं पसंद आ रही है कि यहाँ पर आपको किक नहीं देखने को मिलती है। एक्सट्रीम आर 160 में आपको यहाँ पर किक देखने को मिल जाती है। इसके साथ में अपाचे पे आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर एक इंजन गार्ड देखने को मिल जाता है, थोड़ा सा और आपको यहाँ पर ये थोड़ी स्पोर्टी बन जाती है। यहाँ पर आप नीचे की तरफ में देख रहे हैं तो टीवीएस रेसिंग देखने को मिल जाता है। तो वहीं आपको एक्सट्रीम आर में यहाँ पर इंजन गार्ड देखने को नहीं मिलता है।
यहाँ अपाचे का जो साइलेंसर आप देख रहे हैं वो काफ़ी यहाँ पर बड़ा आ जाता है, काफ़ी लंबा रखा गया है। वहीं अगर आप एक्सट्रीम आर 160 पे देखेंगे तो वो आपको वहाँ पर कंपनी ने काफ़ी बेहतर डिज़ाइन किया है और उसको छोटा यहाँ पर साइलेंसर दे दिया है। छोटा इसलिए बनाया है क्योंकि थोड़ा सा और बाइक एग्रेसिव लगे और थोड़ा सा स्पोर्टी देखने में लगे। और यहाँ पर अगर आप अपाचे पर नज़र डालते हैं तो आपको यहाँ पर लंबा सा साइलेंसर देखने को मिल जाता है। अपाचे के रियर सस्पेंशन आपको mono tube inverted gas filled shock absorber मिल जाते हैं, जो कि यहाँ पर डुअल सॉकर आ जाते हैं। वहीं अगर आप एक्सट्रीम 160R का सस्पेंशन देखते हैं तो यहाँ पर आपको मिल जाता है seven step rider adjustable mono shock absorber, यानी यहाँ पर आपको मिल जाता है सिंगल सॉकर आ जाता है। इसके साथ में आप यहाँ पर सीट कॉवल देखेंगे अपाचे का तो ये प्लेन शेड में देखने को मिलेगा। ऊपर की तरफ यहाँ पर आर टी आर 160 की बैजिंग दी गई है, यहाँ पर इंडियन फ्लैग है वो प्रिंट किया गया है। नीचे की तरफ में आप देखेंगे तो यहाँ पर स्टिकर देखने को मिल जाते हैं, यानी यहाँ पर कंपनी ग्राफिक्स देती है। अगर वहीं हम एक्सट्रीम 160R की बात करें तो यहाँ पर जो कॉवल दिया गया है वो यहाँ पर छोटी सी कंपनी ने डिजाइन दिया है और यहाँ इसके ऊपर ग्राफिक्स भी देखने को मिल जाते हैं। साथ में आप यहाँ पर देखेंगे तो 160R की एक बड़ी सी यहाँ पर बैजिंग देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर अगर पीलियन गैब्रियल आप देखेंगे तो थो-, शायद आपको थोड़ा सा पसंद ना आए, या फिर ये हम कह लें कि जिनको अच्छे से पकड़ना होगा शायद उनके लिए उतनी अच्छी ग्रिप ना मिले। तो वहीं अगर आप अपाचे पर नज़र डालते हैं तो यहाँ पर एक डिज़ाइनर गैब्रियल दिया गया है और ये आपको अलग से काफ़ी बेटर देखने को मिल जाता है। यानी ये है कि अगर कोई लेडीज़ आप पकड़ना चाहे तो अच्छे से इसको पकड़ सकती हैं, या जो सीनियर सिटीज़न है उसको पकड़ना चाहें तो यहाँ अच्छे से पकड़ सकते हैं। और यहाँ पर बड़ा सा गैब्रियल आ जाता है जो कि काफ़ी स्पोर्टी दिखाई देता है। अपाचे की टेल लैंप अगर आप देखेंगे तो यहाँ, यहाँ पर आपको दो पोर्शन में देखने को मिलेगी। बीच में आप रेड कलर में देख रहे हैं, यहाँ पर साइड में आपको व्हाइट ग्लास देखने को मिलता है। लाइट यहाँ पर आपको ये एलईडी में देखने को मिल जाता है। एक्सट्रीम 160R की जो बैक लाइट है वो भी आपको काफ़ी छोटी देखने को मिलेगी, लेकिन यहाँ पर एच शेप में आ जाती है और काफ़ी कूल लाइट देखने में लग रही है। छोटी सी है लेकिन काफ़ी स्पोर्टी यहाँ पर कंपनी ने इसकी टेल लैम्प को डिज़ाइन किया है। कंसोल पैनल आप देखते हैं तो ये यहाँ पर फुली डिजिटल आ जाता है। ये इन्वर्टेड डिस्प्ले यहाँ पर दी गई है, जो कि यहाँ पर जो फॉन्ट है वो काफ़ी ज़्यादा विजिबल हो जाते हैं। ये आपको यहाँ पर वाइट कलर में इसके फॉन्ट देखने को मिलते हैं, वहीं जो डिस्प्ले है वो हल्की आपको ब्लू कलर में देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आप देखेंगे तो साइड स्टैंड इंडिकेटर आ जाता है, इंजन मेल फंक्शन का आ जाता है, न्यूट्रल की लाइट है। यहाँ पर आप देख रहे हैं तो ये यहाँ पर देखने को टर्न सिग्नल लैम्प के लिए लाइट मिल जाती है और ये ABS की लाइट आ जाती है। इसके साथ में यहाँ पर आपको मिल जाता है आरपीएम का, यहाँ ऑडोमीटर आ जाता है, स्पीडोमीटर देखने को मिल जाता है। ये यहाँ पर टाइम आ रहा है और इधर आप देख रहे हैं तो ये फ्यूल इंडिकेटर आ जाता है। तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर इसके फॉन्ट जो है विजिबल हो जाते हैं। हालांकि यहाँ थोड़ा सा डिस्प्ले इसको और बड़ी की जा सकती थी। अपाचे का कंसोल पैनल आप देखते हैं तो यहाँ पर ये सेमी डिजिटल आ जाता है। राइट साइड पे आप देखेंगे तो आरपीएम का इंडिकेटर देखने को मिल जाता है, यानी आरपीएम का मीटर आ जाता है। आरपीएम के मीटर के साथ में यहाँ पर आप देखेंगे तो ये कुछ रेसिंग डीएनए देने की यहाँ पर कंपनी ने कोशिश की है। रेसिंग इंस्पायर्ड यहाँ पर डिस्प्ले आ जाती है। इधर आप यहाँ पर देखेंगे तो ऊपर इंजन मेल फंक्शन का है, यहाँ पर आपको फ्यूल इंडिकेटर मिल जाता है और यहाँ पर सर्विस इंडिकेटर आ जाता है, बैटरी लो इंडिकेटर आ जाता है और ये यहाँ पर ABS का आ जाता है। अगर आप यहाँ लेफ्ट साइड पे डिस्प्ले पे आप नज़र डालते हैं तो यहाँ पर आपको इंडिकेटर की लाइट मिल जाती है, न्यूट्रल की लाइट मिल जाती है और यहाँ पर एक पास के लिए लाइट देखने को मिल जाती है। इधर आप देखेंगे तो ये यहाँ पर डिस्प्ले दी गई है यानी फ्यूल के लिए। नीचे की तरफ में आप देख रहे हैं तो यहाँ पर टाइम मिल जाता है, इधर आपको ऑडोमीटर आ जाता है और इधर आपको स्पीडोमीटर देखने को मिल जाता है, साथ में यहाँ पर ट्रिप मीटर भी आ जाता है। तो अगर मैं बात करूँ कंसोल पैनल की तो कंसोल पैनल यहाँ पर अपाचे में थोड़ा बड़ा देखने को मिल जाता है। वहीं अगर आप एक्सट्रीम आर की बात करते हैं तो वहाँ पर थोड़ा छोटा देखने को मिलता है, लेकिन क्या है कि वहाँ पर इन्वर्टेड डिस्प्ले दी गई है जो कि काफ़ी ज़्यादा विजिबल हो जाती है। हालांकि यहाँ पर भी विजिबल हो जाता है और इसके भी फॉन्ट काफ़ी यहाँ पर बड़े आ जाते हैं। वहीं आप हैंडल देखते हैं तो ये सिंगल पाइप हैंडल आ जाता है। राइट साइड पे आप देखते हैं तो यहाँ पर इंजन किल स्विच का देखने को मिल जाता है, काफ़ी अच्छा फीचर है। और आप यहीं से जो है इग्निशन को ऑफ नहीं करना पड़ता है, आप यहीं से बाइक को बंद कर सकते हैं। इसके साथ में लेफ्ट साइड पे आप देखेंगे तो लेफ्ट साइड पे हजार्ड का एक स्विच दिया गया है, क्योंकि यूथ को काफ़ी ज़्यादा पसंद आता है ये वाला फीचर, क्योंकि ज़्यादातर क्या होता है कि यूथ अलग से ही यहाँ पर इनबिल्ड कराते हैं, लेकिन कंपनी ने बहुत ध्यान में रखते हुए ये चीज़ पहले से ही दे दी है। यहाँ आप देख रहे हैं तो लो बीम हाई बीम के लिए स्विच दिया गया है। आगे की तरफ में पास का स्विच आ जाता है और इंडिकेटर के लिए यहाँ पर स्विच दिया गया है और ये यहाँ पर आप देख रहे हैं तो हॉर्न के लिए स्विच आ जाता है। तो ये बाइक सिंगल हॉर्न के साथ में आ जाती है। हैंडल आप देख रहे हैं तो हैंडल ग्रिप काफ़ी अच्छी मिल जाती है, चौड़ा हैंडल आपको देखने को मिल जाता है। अपाचे में आपको यहाँ पर क्लिप ऑन हैंडल मिल जाता है। राइट साइड पे यहाँ पर आपको इंजन किल स्विच का देखने को मिल जाता है, यानी आपको यहाँ पर भी इग्निशन को अगर ऑफ करने की ज़रूरत नहीं, इंजन यहीं से आप स्विच ऑफ कर सकते हैं। जो यहाँ पर ये ग्रिप देख रहे हैं तो हैंडल ग्रिप काफ़ी अच्छी मिल जाती है, काफ़ी वाइड आ जाती है। ये साइड में आप देखेंगे तो यहाँ पर हैंडल डंपर भी आ जाते हैं। लेफ्ट साइड पे आप स्विच पे नजर डालेंगे तो यहाँ पर आपको low beam high high beam के लिए स्विच मिल जाता है। यहाँ पर टर्न सिग्नल लैम्प के लिए स्विच दिया गया है। नीचे की तरफ में आपको बड़ी सी यहाँ पर हॉर्न के लिए स्विच दिया गया है, जो कि यहाँ पर डुअल हॉर्न के साथ में आ जाती है। तो अपाचे में क्या है कि इसका हॉर्न थोड़ा सा ज़्यादा लाउडर हो जाता है और एक्सट्रीम आर में आपको सिंगल हॉर्न मिलता है। वहीं आगे की तरफ में आप देखते हैं तो यहाँ पर पास के लिए स्विच दिया गया है। तो इसमें एक फीचर मिसिंग हो जाता है और एक्सट्रीम आर में एक फीचर ज़्यादा मिलता है कि वहाँ पर हजार्ड का स्विच अलग से दे दिया गया है, जो कि अपाचे में आपको देखने को नहीं मिलता है। अपाचे की सीट आप देखते हैं तो यहाँ पर क्या है कि सीट आपको थोड़ी सी लंबी देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आपको पिलियन और राइडर दोनों ही आप काफ़ी आराम से बैठ सकता है। थोड़ा सा यहाँ पर सीट फ्लैट दी गई है। वहीं अगर आप एक्सट्रीम आर की सीट देखेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर राइडर तो बहुत अच्छे से बैठ सकता है, लेकिन यहाँ पिलियन के लिए थोड़ा सा अनकंफर्टेबल होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी पतला रखा गया है और अगर लेडीज़ बैठना चाहेंगे तो शायद यहाँ पर लेडीज़ को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। तो यहाँ पर ये छोटा सा ये ड्रॉबैक आ जाता है। अपाचे के रियर टायर की साइज़ की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर दिया गया है 110 बाय 80 सेक्शन का 17 इंचेस का टायर। वहीं आप एक्सट्रीम 160R का टायर देखेंगे तो ये मिल जाता है 130 बाय 70 सेक्शन के 17 इंचेस के टायर, क्योंकि ये रेडियल टायर है और यहाँ पर आप देखेंगे तो ठीक ठाक चौड़ा यहाँ पर टायर मिल जाता है।
इन दोनों बाइक की अगर इंजन की बात करूँ तो दोनों ही बाइक fuel-injection के साथ में आ जाती है। डिफरेंट आपको सेंसर दोनों ही बाइक में देखने को मिल जाते हैं जो कि ईसीयू से कमांड किए जाते हैं। डिस्प्लेसमेंट की अगर मैं बात करूँ तो अपाचे में दिया गया है 159.7 सीसी का, वहीं एक्सट्रीम 160R में मिलता है 163 सीसी का। पावर मिल जाती है अपाचे में 15.53 की और वहीं एक्सट्रीम 160R में मिलती है 15 BHP की। अपाचे में आपको torque मिल जाता है 13.9 9 Nm का, वहीं आपको Xtreme 160R में torque मिलता है 14 Nm का। इन दोनों बाइक को हमने चलाकर देखा, दोनों बाइक का इंजन काफ़ी स्मूथ है क्योंकि दोनों ही बाइक में fuel-injection दिया गया है, जिसकी वजह से क्या है जो इनिशियल पिकअप है, एक्सेलरेशन है, वो काफ़ी बेहतर मिल जाता है। हीरो दावा करती है कि एक्सट्रीम आर 4.7 सेकंड में 0 टू 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पकड़ लेती है। वहीं टीवीएस मोटर कंपनी दावा करती है कि अपाचे 2V मॉडल 0 से 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड मात्र 5.44 सेकंड में पकड़ती है। अपाचे को जब हमने 70 प्लस पे चलाया तो वाइब्रेशन फील होने लगा। वहीं अगर आप अपाचे 164 भी चलाते हैं तो वहां पर वाइब्रेशन फील नहीं होता है। वहीं Xtreme 160R में जब आप मैक्सिमम स्पीड अचीव करते हैं तब वाइब्रेशन आपको फील होता है। रोड ग्रिप दोनों ही बाइक की ज़बरदस्त मिलती है। अपाचे की कंट्रोलिंग ज़्यादा कॉन्फिडेंस आपको देती है। एक्सट्रीम के टायर ज़्यादा चौड़े होने की वजह से क्या है कि जो लोग कॉर्नरिंग करने के शौकीन हैं उनके लिए Xtreme 160R काफ़ी बेहतर हो जाती है, क्योंकि दोनों ही टायर काफ़ी चौड़े मिलते हैं। आपको ज़्यादा कॉन्फिडेंस मिलेगा अपाचे के मुकाबले जो लोग कॉर्नरिंग करने के शौकीन हैं। दोनों ही बाइक में single-channel ABS दिया गया है, जिसकी वजह से क्या है कंट्रोलिंग बेहतर हो जाती है। तो देखा जाए तो दोनों ही कंपनियां ज़बरदस्त काम कर रही हैं, लेकिन हीरो एक्सट्रीम आर 160 कुछ नया लेकर आई है क्योंकि उसका हेडलाइट कुछ नया आपको देखने को मिलता है।
आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को कर सकते हैं लाइक, और चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को कर सकते हैं सब्सक्राइब। आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है vlogger shubham। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।